हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज हमारा टॉपिक है माइटोकॉन्ड्रिया। ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया ये ग्रीक वर्ड है। ये क्या है? ये ग्रीक वर्ड है। ये कहाँ से आया है? ग्रीक वर्ड से आया है। और इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है, ये दो वर्ड से मिलकर बना होता है। ये क्या है? दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है। ये क्या है? पहला वर्ड हो गया माइटो और दूसरा क्या हो गया? इकॉन्ड्रिया। माइटो का मतलब क्या हो गया आपके? आपका हो गया थ्रेड। क्या मीनिंग हो गया? माइटोस का मतलब थ्रेड और कॉनिंड्रिया का मतलब क्या हो गया? ग्रैन्यूल्स। ग्रैन्यूल्स, ठीक है। तो ये कैसा स्ट्रक्चर है? ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है। थ्रेड यानी हिंदी में इसको कहेंगे सूत्र या धागा और ग्रैन्यूल्स मीन्स कनिका। तो ये इसको हिंदी में क्या कहेंगे? इसको कहेंगे सूत्र कनिका, ठीक है। इसको क्या कहेंगे? सूत्र कणिका। इसका हिंदी में नाम क्या हो गया? सूत्र कणिका। और इसको क्या कहते हैं? इसका मीनिंग क्या है? थ्रेड ग्रैन्यूल्स, ठीक है। ये कहाँ से आया है? कौन वर्ड है? ये ग्रीक वर्ड है। अब इसको हम लोग देख लेते हैं कि ये वर्ड सबसे पहले, ये माइटोकॉन्ड्रिया को किसने सबसे पहले खोजा? इसको सबसे पहले खोजा था एक वैज्ञानिक थे कॉलिकर, ठीक है, कॉलिकर इन एटीन, एटीन में इसे क्या किया था? सबसे पहले सेल के अंदर देखा था। क्या किया था? ये न्यूक्लियस है, सेल है, ये इन्हें सेल के अंदर इस इन्हें दिखा था। और इसका इस टाइम इन्होंने इसका नाम नहीं दिया था। इस टाइम इन्होंने इसका नाम नहीं दिया था। तो इसका नाम किसने दिया था? इसका नाम दिया था बैंडा ने। बैंडा ने कब दिया था? अठारह सौ, सॉरी, अठारह सौ नाइनटीन सेवन में। क्या दिया था नाम इन्होंने? माइटोकॉन्ड्रिया। इन्होंने नाम किसने दिया था? अलग साइंटिस्ट थे, वो बैंडा थे। और कब दिया था? अठारह सौ संतानवे में दिया था माइटोकॉन्ड्रिया। और इसे सबसे पहले देखा किसने था? कॉलिकर साहब ने देखा था। कब देखा था? 1880 में देखा था, ठीक है। उस टाइम इन्होंने इसका नाम नहीं दिया था। अब ये आता है क्वेश्चन कि ये माइटोकॉन्ड्रिया जो सेल है उस सेल के अंदर कितना होगा? तो नॉर्मली क्या होता है, एक सेल में अगर एक माइटोकॉन्ड्रिया, सिंगल माइटोकॉन्ड्रिया है तो उसको क्या कहेंगे? माइटोकॉन्ड्रियन कह देंगे। जब एक माइटोकॉन्ड्रिया को सिंगुलर में क्या कहेंगे? माइटोकॉन्ड्रियन। अगर ये एक से ज़्यादा होगा, अगर एक सेल में ये एक से ज़्यादा होगा तो उसे क्या कहेंगे? माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं, ठीक है।
कहते हैं। एक से ज़्यादा होगा तो एक सेल में तो इसे क्या कहेंगे? माइटोकॉन्ड्रिया कहेंगे, और एक एक होगा तो उसे क्या कहेंगे? सिंगुलर में होगा तो क्या कहेंगे? माइटोकॉन्ड्रियन कहेंगे। तो क्या होता है हमारे जो बॉडी में, हमारे जो सेल में, वो क्या होता है? एक माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होती, जहाँ पर इसका काम क्या होता है? ये इसका काम होता है हमारे सेल को एनर्जी देना। तो उसमें क्या होगा? एक से ज़्यादा माइटोकॉन्ड्रिया हमारे सेल में प्रेजेंट होंगे। तो हम लोग देखते हैं यहाँ क्या है माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। तो mitochondria are double membrane bound organelles present in cytoplasm. क्या है इसका मतलब? माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है? डबल मेम्ब्रेन है। तो हमने देखा है सेल के अंदर जो सेल ऑर्गेनेल्स पाए जाते हैं वो कोई तो सिंगुलर होते हैं, कोई कोई सिंगुलर मेम्ब्रेन में बंद होते हैं, कोई क्या होते हैं डबल मेम्ब्रेन में बंद होते हैं, कोई किसी का क्या होता है मेम्ब्रेन नहीं होता है। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया कैसा में कैसा ऑर्गेनेल्स है? तो ये कैसा है? ये double membrane organelles, double membrane bound organelles. और ये कहाँ पाया जाता है? ये साइटोप्लाज्म में पाया जाता है, ठीक है। सेल के जो साइटोप्लाज्म, सेल के अंदर जो लिक्विड भरा होता है उसमें पाया जाता है। ये क्या करता है? ये produce 90% percent of cell energy. ये क्या करता है? 90% परसेंट सेल को एनर्जी देता है। किसके थ्रू देता है एनर्जी? एटीपी। एटीपी क्या है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है, ठीक है। एटीपी क्या है? एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और ये क्या करता है? ये main energy molecules used by cell. ये क्या है? मेन मॉलिक्यूल्स है सेल के लिए जो एनर्जी प्रोवाइड कराता है। इसको क्या कहते हैं? इस माइटोकॉन्ड्रिया को और किस नाम से कहते हैं? ये क्या करता है? ये क्या है? पावर हाउस है। किसका पावर हाउस है? सेल का पावर हाउस है। सेल का पावर हाउस है। जब सेल को एनर्जी देता है तो क्या होता है? ये पावर हाउस बन जाता है। इसका दूसरा नाम पावर हाउस कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Break down nutrients and for the ATP energy. ये क्या करता है? ये क्या करता है? जो हम लोग खाते हैं, जो हमारे हम अंदर में कार्बोहाइड्रेट और फैट या प्रोटीन किसी भी रूप में जब लेते हैं, शरीर के अंदर जाता है, तो वो हमारे क्या करता है? वो न्यूट्रिएंट्स को क्या करता है? एटीपी में कन्वर्ट कर देता है, वो ब्रेक डाउन कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? Convert nutrients into ATP in the presence of oxygen. और ये कन्वर्ट जो किसके प्रेजेंट में करता है, वो किसके प्रेजेंट में करता है? O2 के प्रेजेंट में करता है। ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ये क्या करता है? ये हमारे न्यूट्रिएंट्स जो हमने किए, ऑब्जॉर्ब किए, उसको एटीपी में कन्वर्ट कर देता है। दूसरा क्या है? अगर हम लोग, हमने कहा कि एक सेल में एक से ज़्यादा माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, कहीं कम पाया जाता है। अगर एक से ज़्यादा पाया जाता है तो वो किस बेसिस पे पाया जाता है, ठीक है। ये जो number depends number depends upon physical activity of cell. तो ये क्या है? ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या है हमारा?
पावर हाउस है। तो अगर पावर हाउस है तो अगर एक सेल में अगर एक से ज़्यादा है तो वो क्या करता होगा? ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करता होगा। तो वो किस बेसिस पे करता है? ठीक है, अगर हमारा कोई भी पार्ट, हमारा कोई भी पार्ट जो ज़्यादा, हमारा कोई भी सेल, कोई भी ऑर्गेनिज्म जो क्या होता है, ज़्यादा वर्क करता है तो वो क्या करता है, वहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया क्या होती होंगी? ज़्यादा होती होंगी। तो कितनी होती होंगी? अगर हम लोग देखें कि हमारे लीवर में, लीवर सेल में एक एक इसमें कितना हो सकता है, एक सेल में कितना माइटोकॉन्ड्रिया हो सकता है? हमारे लीवर में, ठीक है, एक हमारे लीवर सेल में कितना माइटोकॉन्ड्रिया हो सकता है? एक सौ से, एक सौ से कितना होता है? दो हजार तक माइटोकॉन्ड्रिया हो सकते हैं। एक सेल लगभग की बात कर रहे हैं हमारे, क्या बोल रहे हैं? लगभग। ये लीवर सेल में, लीवर सेल क्या करता है हमारा? ज़्यादा वर्क करता है, ज़्यादा एनर्जी यूज करता है, तो उसमें कितना माइटोकॉन्ड्रिया एक सेल के अंदर मौजूद हो सकता है? एक सौ से, से दो हजार माइटोकॉन्ड्रिया हो सकते हैं, ठीक है। और, और क्या होता है, हमारा जो आरबीसी है, हमारा आरबीसी जो है, तो उसमें कितना माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं? नहीं होते। उसमें क्या होते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि उसका लाइफ जो होता है वो भी कम होता है, इसलिए उसमें क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाए जाते हैं। देखते हैं इसका स्ट्रक्चर। ये देखिए, यही है माइटोकॉन्ड्रिया। ये क्या है? ये माइटोकॉन्ड्रिया है। मैंने बताया कि ये डबल मेम्ब्रेन होता है, ये आउटर मेम्ब्रेन है, ये जो बाहरी दिख रहा है झिल्ली, उसको क्या कहते हैं? आउटर मेम्ब्रेन कहते हैं। और ये क्या है, उसके बाद क्या है, ये ये जो झिल्ली दिख रही है, ये पिंक कलर की, वो क्या है? इनर मेम्ब्रेन हो गई। ये दो मेम्ब्रेन में बंद होता है ना, ये आउटर मेम्ब्रेन और ये इनर मेम्ब्रेन। तो ये आउटर मेम्ब्रेन की जो थिकनेस है, मोटाई है, वो कितनी होगी? कितनी होगी यहाँ है? साठ एंगस्ट्रम है। कितनी है? साठ एंगस्ट्रम है। और ये जो इनर मेम्ब्रेन की है, इनर मेम्ब्रेन की कितनी मोटाई है? सिक्सटी फोर एंगस्ट्रम है, ठीक है। और ये जो आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच का जो ये जगह दिख रहा है, ये जो खाली खाली सा जगह दिख रहा है, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं आपके इंट्रा मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं। क्या कहते हैं? इंट्रा मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं। इसमें भी फ्लूइड भरी होती है, तो इसकी जो फ्लूइड की कंसिस्टेंसी होगी वो कैसी होगी? वो क्या करता है, ये इनर मेम्ब्रेन जो होता है वो क्या करता है, ये ये क्या करता है? सेमी परमेबल होता है। और ये जैसा हमारा साइटोप्लाज्म होता है ना, साइटोप्ला हमारा जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, सेल मेम्ब्रेन होता है, जैसा ही मेम्ब्रेन बना होता है सेम उसी तरह ये जो आउटर मेम्ब्रेन है हमारे माइटोकॉन्ड्रिया का, सेम उसी वैसे ही बना होता है, ऐसे ही फॉस्फोलिपिड का बना होता है। फॉस्फोलिपिड के दोहरी दीवार का बना होता है, डबल मेम्ब्रेन का बना होता है। और कैसा होता है, उसमें प्रोटीन पाया जाता है। सेम जैसे हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर पढ़ा है, उसी तरह इसका माइटोकॉन्ड्रिया का आउटर जो मेम्ब्रेन है सेम उसी तरह का स्ट्रक्चर है, ठीक है। और ये क्या है, इसके अंदर जो फ्लूइड भरा होता है वो कैसा फ्लूइड भरा होता है, सेम साइटोप्लाज्म, क्योंकि ये क्या करता है, ये सारे सारे साइटोप्लाज्म के साइटोप्लाज्म के जो लिक्विड है उसको अंदर आने देता है। और उसके बाद ये क्या है, इनर मेम्ब्रेन। और इस, इस स्पेस को क्या कहते हैं, इंट्रा इंट्रा मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं। और ये जो इनर वाला पार्ट हो गया, इनर मेम्ब्रेन हो गया। और ये क्या करता है इनर मेम्ब्रेन, ये देखिए इनर मेम्ब्रेन इस तरह जा करके एक स्ट्रक्चर बनाता है। और ये स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, इसे कहते हैं क्रिस्टा, ठीक है। ये जो उंगली फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, उंगली नुमा जो स्ट्रक्चर बनाते हैं उसे क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, क्रिस्टा कहते हैं, ठीक। ये क्यों होता है, ये कैसा होता है, एक तार को जैसे जब हम लोग थ्रेड, इसका नाम होता है थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, तो ये क्या होता है, ये ये तार है तो ऐसे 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 उलझा हुआ अगर रख दिए तो ये क्या होता है, ज़्यादा जगह घेर लेता है, है ना। तो अगर हम इस तार को फोल्ड करके अच्छे से अरेंज करके अगर एक मेम्ब्रेन में बंद कर दिए तो ये क्या हो गया, ये कम स्पेस घेर लिया। और ये क्या करता है, ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकता है। ये इस तरह फैला होता है, ये तो ज़्यादा स्पेस ले लेगा और काम तो उतना ही करेगा मगर ज़्यादा स्पेस ले लेगा। और ये एक सेल में अगर होगा तो कम हो जाएगा। तो ये क्या होता है, अगर इस तरह हम लोग फोल्ड करके एक तार को मान लेते हैं, तो एक तार को हम लोग क्या करते हैं, अरेंज करके अरेंज करके एक थैली में बंद कर दे तो वो क्या करेगा, वो ज़्यादा काम करेगा, ज़्यादा जगह कम जगह लेगा। और एक इसमें एक थैली के अंदर कितना बहुत ज़्यादा रह सकते हैं तार। तो उसी तरह ये क्या करता है, अपने अंदर इस तरह स्ट्रक्चर बना लेता है। और ये क्या करता है, स्ट्रक्चर इसलिए बनाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकते, ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सके, एनर्जी प्रोड्यूस कर सके, ठीक है।
तो ये जो इन उंगली नुमा स्ट्रक्चर बनाया, जो क्रिस्टा बनाया, वो किस किधर बनाता है? वो अंदर की तरफ़ बनाता है। क्या करता है? इनर मेम्ब्रेन के अंदर की ओर बनाता है। और इस अंदर की ओर क्या होता है? ये जेलीनुमा स्ट्रक्चर होती है। अब इस जेलीनुमा स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? इसे मैट्रिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? मैट्रिक्स कहते हैं। इसमें, इस मैट्रिक्स में, इस लिक्विड में, इस फ्लूइड में क्या होता है? बहुत सारे बहुत सारे छोटे छोटे स्ट्रक्चर पाए जाते हैं। वो स्ट्रक्चर क्या है? तो क्या है ये? ये छोटे छोटे गोल गोल जो दिख रहे हैं, वो क्या है स्ट्रक्चर? राइबोसोम है, इसमें पाए जाते हैं। इसमें पाए जाते हैं आपके डीएनए। तो डीएनए हमारे कहाँ मिलते थे? हम, हमें पता है कि डीएनए कहाँ होते हैं? न्यूक्लियस में होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया एक ऑर्गेनेल्स है, सेल ऑर्गेनेल्स है, जिसमें न्यूक्लियस के अलावा भी डीएनए पाया जाता है, ठीक है। और ये कैसा डीएनए पाया जाता है? सर्कुलर डीएनए पाया जाता है। इसका खुद का डीएनए होता है। और दूसरा क्या है? और इसमें क्या पाए जाते हैं? ग्रैन्यूल्स पाए जाते हैं, एटीपी सिंथेटेज पाए जाते हैं, जो क्या करते हैं? एटीपी एनर्जी क्या करते हैं? एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं इसके स्ट्रक्चर को डिटेल में पढ़ते हैं। ये देखिए स्ट्रक्चर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। तो इसका स्ट्रक्चर क्या क्या हो गया? आउटर मेम्ब्रेन पहला हो गया, और ये इनर मेम्ब्रेन है, ये क्रिस्टा है, ये माइट्रोकॉन मैट्रिक्स है, ठीक है। और यहाँ पर यहाँ पर एक ये होगा इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, ठीक है, यहाँ हम लिख देते हैं। देखिए आउटर मेम्ब्रेन, ये आउटर मेम्ब्रेन क्या है <clears throat> उसके बारे में देखते हैं। पहला पॉइंट क्या है? ये इनक्लोज इंटायर ऑर्गेनेल्स। ये क्या करता है? ये माइटोकॉन्ड्रिया के सारे स्ट्रक्चर को क्या करता है? बंद करता है अपने अंदर। देखिए है ना, ये अपने अंदर सारे के सारे माइटोकॉन्ड्रियल स्ट्रक्चर को बाहरी दीवार, जिसको कहते हैं बाहरी झिल्ली, आउटर मेम्ब्रेन, वो क्या करता है? प्रोटेक्ट करता है, इनक्लोज करता है, बंद करता है, ठीक है। ये बाहरी दीवार, बाहरी दीवार होता है और क्या होता है? ये सारे के सारे माइटोकॉन्ड्रियल जो स्ट्रक्चर है उसको क्या करता है? इनक्लोज करता है, बंद करता है। दूसरा क्या है? Freely permeable to small molecules. ये क्या करता है? मैंने बताया इसका कंसिस्टेंसी कैसा होता है? बिल्कुल प्लाज्मा मेम्ब्रेन जैसा होता है। इसका होता है कैसा स्ट्रक्चर? बिल्कुल प्लाज्मा मेम्ब्रेन जैसा होता है। अब वो क्या करता है? फ्रीली परमिएबल होता है। फ्रीली परमिएबल किसके लिए होता है? स्मॉल मॉलिक्यूल्स के लिए होता है। स्मॉल छोटे छोटे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उसको क्या करता है? आसानी से इस मेम्ब्रेन के अंदर जाने देता है। दूसरा क्या है? Transport large molecule through channels of protein. क्या करता है? उसको क्या कहते हैं?
पेरिन्स कहते हैं। और जो ये क्या करता है, अगर बड़ा मॉलिक्यूल्स है, छोटे मॉलिक्यूल्स तो ये आसानी से जाने दे देता है, मगर जो बड़े मॉलिक्यूल्स है उसको क्या करता है, उसको चैनल, प्रोटीन का एक चैनल बनाता है, उसके थ्रू जाने देता है। उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं, उसका अलग से नाम है, उसका नाम क्या है, पेरिन्स, ठीक है, पेरिन्स नाम है। लार्ज मॉलिक्यूल्स का, लार्ज मॉलिक्यूल्स को जो ट्रांसपोर्ट कराता है जो प्रोटीन, तो उसको किसके थ्रू कराता है, इस पेरिन्स के थ्रू कराता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, इंजाइम इन्वॉल्व ऑफ ऑक्सीडेशन। तो उसके माइटोकॉन्ड्रिया क्या, जो आउटर मेम्ब्रेन है वो क्या करता है, जो आउटर मेम्ब्रेन क्या करता है, ये इंजाइम इन्वॉल्व कराता है, इंजाइम अपने करता है, इन्वॉल्व करता है, ठीक है। वो किसके लिए, ऑक्सीडेशन के लिए, ऑक्सीडेशन के लिए। हमारा जो मेम्ब्रेन है, हमारे माइटोकॉन्ड्रिया का क्या काम होता है, एनर्जी प्रोड्यूस कराना, वो किसके जरिए प्रोड्यूस कराता है, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कराता है। तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कराता है तो उसको क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन होता होगा उसमें, तो यही कराता है। ये क्या कराता है, अलाउ कर क्या करता है, आयंस को भी अलाउ करता है इस मेम्ब्रेन के अंदर जाने में। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, इंट्रा मेम्ब्रेन स्पेस। ये कहाँ होता है, ये इन आउटर मेम्ब्रेन ये हो गया, और ये क्या हो गया, इनर मेम्ब्रेन हो गया। तो ये आउटर और इनर मेम्ब्रेन के जो बीच वाला जो स्पेस होता है, ये खाली जगह जो होता है, उसको क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं इंट्रा मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ space between outer and inner membrane, ठीक है। ये आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस को क्या कहते हैं, इंट्रा मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं। और इसमें कौन सा फ्लूइड भरा होता है, बिल्कुल इसका फ्लूइड कैसा होता है, बिल्कुल साइटोप्लाज्म जैसा होता है। और इस फ्लूइड को क्या कहते हैं, इस फ्लूइड को कहते हैं साइटोसोल, साइटोसोल कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इनर मेम्ब्रेन। थर्ड क्या है, थर्ड है इनर मेम्ब्रेन। ये क्या होता है, इन फोल्ड्स फॉर्मिंग कंपार्टमेंट। ये क्या करता है, कंपार्टमेंट, देखिए इस तरह इस तरह करके ये फोल्ड होता रहता है और ये क्या बनाता है, कंपार्टमेंट बनाते रहता है। ऐसी कंपार्टमेंट को क्या कहते हैं, क्रिस्टा कहते हैं, क्रिस्टा कहते हैं। इंक्रीज सरफेस एरिया, क्या करता है, ये सरफेस एरिया को बढ़ा देता है। ये इस तरह करके अगर ये फैला हुआ होता है, ऐसे थ्रेड लाइट पूरा इस तरह फैला रहता है, तो ये क्या होता है, ये बहुत सारा जगह सेल में सेल का ले लेता। तो ये क्या होता है, अगर ये अरेंज्ड हो गया, ये क्या हो गया, कंपार्टमेंट जैसा बन गया, तो ये क्या होगा, इसका तो उतना ही सरफेस रहेगा, है ना, सरफेस एरिया तो उतना ही रहेगा, मगर ये क्या होगा, ये एक छोटे से जगह में भी रह सकता है। तो इसलिए क्या बना देता है, वो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, क्रिस्टा कहते हैं। और ये ज़्यादा से ज़्यादा एटीपी प्रोड्यूस कर सकता है। नेक्स्ट क्या है, मोर सिलेक्टिव परमिएबल होता है। ये क्या होता है, अपने अंदर क्या होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये जो आउटर मेम्ब्रेन है ये तो फ्रीली परमिएबल होता है, ये तो आसानी से साइटोप्लाज्म के, साइटोप्लाज्म में जो भी लिक्विड है उसको अंदर आने देता है। मगर ये इनर जो मेम्ब्रेन होता है ये क्या होता है, मोर सिलेक्टिव होता है। ये बहुत ही रेयरली जिसको इसको लगता है कि जो नहीं ये हमको ज़रूरत है, बहुत कम इसमें क्वांटिटी में ये क्या करता है अपने अंदर मटेरियल को आने देता है। हाँ, ये ज़्यादातर क्या करता है, ये अपने अंदर इंजाइम्स को ही आने देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, ये जो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के अंदर में ये क्या होता है, एक फ्लूइड भरा जाता है। हाँ, उस फ्लूइड को क्या कहते हैं, ये फ्लूइड, ये फ्लूइड भरा रहता है, इस फ्लूइड को क्या कहते हैं, मैट्रिक्स कहते हैं। ये देखिए मैट्रिक्स है। अब मैट्रिक्स को देखते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, space enclose by inner membrane jelly like, ठीक है, जेल लाइक होता है। इस पे ये क्या, कौन सा स्पेस होता है, अगर इनर मेम्ब्रेन के अंदर वाला जो स्पेस होता है उसको क्या कहते हैं, उसको स्पेस होता है, इनर मेम्ब्रेन है ये, ये इनर मेम्ब्रेन है, और इसके जो लाई, ये देखिए ये यहाँ पर है, ये जो इसके अंदर जो लिक्विड भरा रहता है वो जेली लाइक होता है, ठीक है, ये जेली लाइक होता है। और ये क्या होता है, इसको क्या कहते हैं, लिक्विड को मैट्रिक्स कहते हैं। और इस मैट्रिक्स के अंदर, इस लिक्विड के अंदर क्या क्या होता है, ये होता है डीएनए। इसके अंदर क्या होता है, देखिए यहाँ पे ये डीएनए होता है, इसके अंदर होता है आपकी ग्रैन्यूल्स होता है, इसके अंदर क्या होता है आपके राइबोसोम होता है, है ना। यहाँ लिखा डीएनए क्या है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड है। ये क्या होता है, इंडिपेंडेंटली फ्रीली इंडिपेंडेंट होता है। ये न्यूक्लियस में जो पाया जाता है वो वहां से नहीं, इसका माइटोकॉन्ड्रिया का खुद से खुद का माइटो डीएनए होता है। और ये कैसा होता है, सर्कुलर होता है। ये क्या होता है, सर्कुलर डीएनए होता है, ठीक है। और न्यूक्लियस में कैसा हेलिकल पाया जाता है। और नेक्स्ट क्या होता है, इस मैट्रिक्स के अंदर इंजाइम होते हैं। क्या करता है ये, प्रोड्यूस करता है एटीपी। ये क्या करता है, एटीपी प्रोड्यूस करता है। और क्या होता है, ये प्रोटीन होता है माइट्रो मैट्रिक्स के अंदर। और क्या होता है, ग्रैन्यूल्स होते हैं। और क्या होते हैं, राइबोसोम होते हैं। अब जो ये हम लोग देख रहे हैं ये स्ट्रक्चर, ये देखिए, ये इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो क्रिस्टा के ऊपर ये खुंडी टाइप का जो स्ट्रक्चर दिख रहा है वो ये क्या है, हाँ? वो इसको क्या कहते हैं, एफ वन पार्टिकल्स कहते हैं। ये स्ट्रक्चर इस तरह दिख रही है ना, वो इस तरह की स्ट्रक्चर दिख रही है।
ठीक है, ये क्या हो गया? ये एफ वन पार्टिकल है, यहाँ लिखा हुआ है एफ वन। अगर ये एफ वन पार्टिकल को हम लोग ऐसे सिंगल में देखें तो ये कैसा दिखेगा? इस तरह का दिखेगा। और इसे क्या कहते हैं? एफ वन, ठीक है, पार्टिकल। और इसका दूसरा नाम क्या है? इसको और क्या, किस नाम से कहते हैं? ऑक्सीसोम, ठीक है। इसका दूसरा नाम क्या है? ऑक्सीसोम। और ये ऑक्सीसोम एक माइटोकॉन्ड्रिया दिख रहा है आपको, एक माइटोकॉन्ड्रिया में कितने सारे, देखिए एक सारे क्रिस्टा में कितने सारे ऑक्सीसोम, ये सिर्फ यहाँ पे नहीं है कि यहाँ पे, यहाँ पे, ये तो स्ट्रक्चर में दिखा, ये पूरे क्रिस्टा में, ये यहाँ भी होंगे, ये यहाँ भी होंगे, ऐसे ऐसे पूरे क्रिस्ट इनर मेम्ब्रेन के जो वॉल है, जो ये वॉल है अंदर की तरफ मैट्रिक्स के तरफ, तो वो क्या होंगे, ये पूरे में लगे होते हैं। तो ये कितने होते हैं एक माइटोकॉन्ड्रिया में, ये कितने होते हैं? ये लगभग दस हजार से लेकर के कितने होते हैं, दस हजार से लेकर कितने होते हैं, एक लाख तक होते हैं, ठीक है। दस हजार से लेकर कितने होते हैं, एक लाख तक मौजूद होते हैं। और इसका काम क्या होता है, इसका फंक्शन क्या होता है, ये क्या होता है, इस <clears throat> इस एफ वन पार्टिकल्स या इस ऑक्सीसोम पर क्या मौजूद होते हैं, एंजाइम पाए जाते हैं। ये कौन एंजाइम पाए जाते हैं, एटीपी, एटीपी सिंथेटेज कहते हैं। एटीपी सिंथेटेज एंजाइम पाया जाता है। और ये एटीपी सिंथेटेज एंजाइम क्या करता है, ये एटीपी सिंथेटेज एंजाइम जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं सेल में मौजूद, उसको क्या करता है, एटीपी में कन्वर्ट कर देता है। किसमें कन्वर्ट कर देता है, एटीपी में कन्वर्ट कर देता है। तो इसका काम ये क्या हो गया, और ये किसके प्रेजेंस में करता है, ये ऑक्सीजन के प्रेजेंस में करता है। ये क्या करता है, ऑक्सीडेशन करता है, ठीक है। ये किसके प्रेजेंस में करता है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में करता है। ये एटीपीएस, एटीपेज या एटीपी सिंथेटेज जो एंजाइम पाया जाता है वो क्या करता है, ये न्यूट्रिएंट्स को एटीपी में कन्वर्ट करता है। किसके प्रेजेंस में कन्वर्ट करता है, तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कन्वर्ट करता है, ठीक है। और हम लोग क्या है इसका स्ट्रक्चर देख लिया, अब हम लोग क्या देखेंगे इसका फंक्शन। तो फंक्शन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, तो पहला क्या है, ये प्रोड्यूस, प्रोड्यूसिंग एनर्जी। तो ये सबसे ज-, तो आप जानते हैं कि ये क्या करता है, ये एनर्जी प्रोड्यूस करता है, इसे पावर हाउस कहते हैं सेल का।
और ये क्या करता है, इसका नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है, इसका मेन मेन इसका काम क्या हो गया, फ़ंक्शन क्या हो गया, तो ये एनर्जी प्रोड्यूस करता है। और भी ये बहुत सारे काम करता है, ये जैसे सेल डेथ कराता है। अब ये सेल डेथ कैसे कराता है, तो ये कौन से सेल को डेथ कराता है, जो कि पुराना हो गया है, जो आ, जो बार बार रिपीट कर रहा है, जो ज़्यादा डिवाइड कर रहा है, वो क्या करता है, अगर उसे इंफॉर्मेशन मिलती है कि यहाँ पर सेल बहुत ज़्यादा डिवाइड रेप्लिकेट कर रहा है, तो वो क्या करता है, वो क्या करता है, वो अपना एक एंजाइम को रिलीज करता है। उस एंजाइम का क्या नाम है, साइटोक्रोम सी। वो क्या करता है, माइटोकॉन्ड्रिया एक साइटोक्रोम सी नाम नाम का एंजाइम रिलीज करता है और वो उस सेल पे जाकर के क्या करता है, उसको डेथ कराता है। और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, उस इस प्रोसेस को कहते हैं एपोप्टोसिस कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, स्टोरिंग कैल्शियम। ये क्या करता है, इसका और भी काम है, सिर्फ इसका एनर्जी यूज करना भी काम ही तो मेन फंक्शन हो गया। और भी ये क्या करता है, एनर्जी ए स्टोरिंग कैल्शियम करता है, स्टोर करता है, कैल्शियम को स्टोर करके रखता है। कैल्शियम का हमारे सेल में बहुत यूज़ होता है, जैसे कि हमारे ब्लड क्लॉटिंग में इसका ज़रूरत होता है, इसके फर्टिलिटी में ज़रूरत होता है कैल्शियम का। तो वो ही क्या करता है, जब हम जब वो स्टोर करके रखता है और जब पर्टिकुलर सेल पर्टिकुलर टाइम में जब उसका यूज़ होता है तो वो क्या करता है, वहाँ उसको ट्रांसपोर्ट कराता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, ये हीट प्रोडक्शन कराता है। जब हमारे सेल को ज़रूरत होती है हीट की, तो वो क्या करता है, अपने अंदर जो स्टोर करके रखता है हीट को, तो वो हीट को भी जब लगता है सेल को ज़रूरत है हीट की, तो वो हीट भी प्रोड्यूस करता है। हमारा जो माइटोकॉन्ड्रिया है, जो मैंने बताया कि ऑक्सी ऐसे कैसे वो काम करता है, वो क्या करता है, हमारे अंदर के जो न्यूट्रिएंट्स है, जो हमने खाया, कार्बोहाइड्रेट और फैट और जो हमारे शरीर में प्रोटीन्स जो वगैरह वगैरह जो आउटर साइड से जाती है, तो वो किस रूप में जाती है, तो ये है, वो क्या होता है, ऑक्सीड ऑक्सीडेशन होता है। वो क्या करता है, ऑक्सीडेशन किसके इसमें करता है, प्रेजेंट पे करता है, ऑक्सीडेशन करता है। और किसके प्रेजेंस में करता है, एटीपी एटीपी एंजाइम या एटीपी सिंथेटेज के इसमें करता है। और ये क्या बनाता है, ये बनाता है आपके और एच टू ओ बनाता है। और क्या बनाता है, एनर्जी।
ये एनर्जी मतलब एटीपी और इसको क्या करता है वो? स्टोर कर देता है। और स्टोर करके रख लेता है कहाँ? अपने सेल में। और जब ये, जब नीड होती है सेल को और ये किसी ऑर्गेनेल्स को या किसी ऑर्गन को तो वो क्या करता है वहाँ? रिलीज़ करता है। ठीक है? तो आज हमने क्या देख लिया? सेल का, सेल के अंदर मौजूद क्या होता है? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में मैंने बता दिया, ये डबल स्ट्रक्चर मेम्ब्रेन होता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया में एक से ज़्यादा पाए जाते हैं, सेल के अंदर एक से ज़्यादा पाए जाते हैं, जो ज़्यादा वर्क करता है, जो जैसे हमारा जो भी सेल है, जो जो भी सेल ऑर्गेनल्स है या हमारे बॉडी का जो भी पार्ट है, ज़्यादा एक्टिव होता होगा तो ज़्यादा वहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। जैसे हमारा लीवर सेल, जैसे हमारा आपके नर्वस सेल हाँ तो वो सब क्या होता है, ज़्यादा वर्क करता है तो वहाँ पर बहुत सारे एक सेल में बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं। जो सेल हमारा कम वर्क करता है उसमें कम तक पाए जाते हैं। और ये कैसा कैसा होता है, इसका स्ट्रक्चर देख लिए हमने। ये क्या करता है, एटीपी कर, एटीपी सिंथेसिस करता है, प्रोड्यूस करता है, किसके प्रेजेंस में करता है, एटीपी सिंथेटेज एंजाइम के प्रेजेंस में करता है। और ये कितने, इसके अंदर क्या क्या पाया जाता है, इसका स्ट्रक्चर कैसा कैसा होता है, इसका और सारा काम कैसे करता है, ये हमने देख लिया। इसका फंक्शन क्या है ये भी सारे हमने देख लिया। नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखते हैं सेल के नेक्स्ट ऑर्गेनेल्स के बारे में जानते हैं। फिलहाल के लिए थैंक यू।